हेलो एवरीवन, नेक्स्ट वीडियो जो मैंने कहा था नैनो बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगा वो मैं लेकर के आई हूँ, जो कि है BottomUpApproach of nano material synthesis. इसके पहले नैनो बायोटेक्नोलॉजी का मैंने टॉप डाउन अप्रोच बताया था और उस पर कुछ मेथड भी मैंने लिथोग्राफी का एक्सप्लेन किया था, मिलिंग का भी एक्सप्लेन किया था। लेकिन BottomUpApproach में मैं अभी कुछ एक्सप्लेन नहीं करूँगी कोई भी मेथड, क्योंकि उसमें जो जितने मेथड हैं वो थोड़ा सा लेंदी हैं, तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आऊँगी। अभी एक जनरल BottomUpApproach के बारे में मैं बता देती हूँ। इसके बाद आपका जो टॉपिक है Nanofabrication, तो Nanofabrication में भी यही टॉप डाउन और बॉटम अप अप्रोचेस की किस तरीके से नैनो मटेरियल की सिंथेसिस होती है वो आपको सेम ही लिखना है, ठीक है। तो Nanofabrication के नाम से अब मैं वो वीडियो लेके आऊँगी जिसमें मैं BottomUpApproach को थोड़ा डिटेल में बताऊंगी आपको, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ये वीडियो ख़त्म करते हैं। BottomUpApproach of nano material synthesis. देखिए BottomUpApproach में क्या होता है, हम बहुत ही स्मॉल मॉलिक्यूल्स जैसे एटॉमिक लेवल के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, मतलब एटम्स से स्टार्ट करते हैं, मॉलिक्यूल्स सॉरी मॉलिक्यूल्स नहीं कहना चाहिए, एटॉमिक लेवल पे हम स्टार्ट करते हैं, एटम्स को जोड़ जोड़ करके हम क्लस्टर बनाते हैं सबसे पहले, ठीक है। एटम्स को आपस में जोड़ के क्लस्टर बनाएंगे और फिर उन क्लस्टर्स से अपना Nanoparticle की सिंथेसिस करेंगे। जिस तरीके का हमें नैनो मटेरियल बनाना है उसको हम सिंथेसाइज करेंगे वो क्लस्टर से, ठीक है, क्लस्टर की हेल्प से, ठीक है। तो एटम से क्लस्टर बने, क्लस्टर से हमारे Nanoparticles बने, जिस भी साइज़ के चाहिए हमें, जितने बड़े चाहिए हमें, उसको हम बना लेंगे। जो भी नैनो डिवाइसेस बनानी है, Nanotubes बनाने हैं, उसको उसके अकॉर्डिंग हम बना लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से छोटे से बड़ा हम बनाते हैं, छोटे लेवल से शुरुआत करके उसको हम असेंबल करके बड़ा बनाते हैं। तो इसमें स्टार्टिंग मटेरियल जो हमारा होता है वो लिक्विड या गैसियस फेस में होता है, और हमने देखा था टॉप डाउन में वो सॉलिड स्टेट में होता है, ठीक है। तो इसमें जो हम स्टार्टिंग मटेरियल लेंगे वो लिक्विड और गैसियस स्टेट में होना चाहिए और produce cheaper devices than top down approach. अब इससे जो BottomUpApproach से जो भी डिवाइसेस या जो भी हम नैनो मटेरियल बना रहे हैं वो थोड़ा सस्ता पड़ता है as compare to top down approach, और वो ज़्यादा अच्छे से बना सकते हैं। उसका उसका हमारे ऊपर मतलब जो भी हम बनाने वाले हैं उस पर हमारा कंट्रोल ज़्यादा होता है कि हमें कितना कैसा बनाना है, किस शेप का बनाना है, ठीक है। तो वो उसको हम अपने अकॉर्डिंग बनाते हैं, अपने अकॉर्डिंग उसको रोक सकते हैं रिएक्शन को। तो इसलिए इसको कहा गया है कि चीपर पड़ता है और कंट्रोल हमारा ज़्यादा रहता है साइज़ और शेप ऑफ नैनो मटेरियल जो हमें डिवाइसेस बनानी है। तो जो बहुत ही हमें प्रिसाइज नैनो मटेरियल्स बनाने होते हैं, जो फार्मा में या हेल्थ केयर के में यूज़ होते हैं, उसको हम क्या कैसे बनाते हैं नैनो मटेरियल को, BottomUpApproach से, ठीक है, BottomUpApproach की मदद से बनाते हैं।
अब देखिए nano materials are formed by strong physical and chemical interaction between atoms या मॉलिक्यूल। अब ये जो नैनो मटेरियल बनते हैं ये आपस में जैसे जुड़ते हैं तो जुड़ेंगे तो कुछ ना कुछ उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा तभी पास आएंगे, जुड़ेंगे। तो उसके लिए कौन से फोर्सेस लगते हैं, कुछ फिजिकल और कुछ केमिकल फोर्सेस लगते हैं, ठीक है। तो केमिकल फोर्सेस में क्या आएंगी, थोड़ा सा उसमें कोवेलेंट बॉन्डिंग हो सकती है या कोई नॉन कोवेलेंट इंटरेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से Nanoparticles बन जाते हैं। अब जो हमारे BottomUpApproach हैं उसके अलग-अलग जो मेथड्स हैं उनको अभी हम डिस्कस कर लेते हैं। उनका फैब्रिकेशन या डिटेल वीडियो हम नेक्स्ट पार्ट में लेकर के आएंगे। तो बस हम देख लेते हैं कितने टाइप के होते हैं मेथड्स। ये methods bottom up approach of nano material biosynthesis के हैं, कोई कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं फिर से बता दे रही हूँ। तो उसके मेथड देख लीजिए क्या क्या है, physical vapour deposition, chemical vapour deposition, electrochemical deposition. ये तीनों डिपोजिशन से रिलेटेड है एक साथ ही, इसलिए मैंने लिखा है। और जो हमें केमिकल वेपर डिपोजिशन में एटॉमिक लेयर डिपोजिशन इसका एग्जाम्पल है सबसे बेस्ट, इसलिए उसको मैं एक्सप्लेन करूंगी थोड़ा डिटेल में। तो उसमें हम आप ए एल डी भी लिख सकते हैं, एटॉमिक लेयर डिपोजिशन। उसके बाद इलेक्ट्रोकेमिकल डिपोजिशन है, सॉल जेल मेथड है, लेजर एब्लेशन मेथड है, को प्रेसिपिटेशन मेथड है। तो ये सारे के सारे मेथड में Nanofabrication वाले टॉपिक में डिस्कस करूंगी, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। Nanofabrication देखिए मैंने हेडिंग भी डाल दी है, नेक्स्ट वीडियो में इसी पे बनाने वाली हूँ। तो तब तक के लिए आप लोग इतना देखिए और मैं भी, अ, नेक्स्ट टॉपिक को प्रिपेयर करके आप लोगों के लिए वीडियो हो सकता है कल तक लेकर के आ जाऊँ, ठीक है। इस वीक में जितने वीडियो मेरे आ जाएंगे थर्सडे तक वो उतने ही मैं अपलोड कर पाऊँगी। उसके बाद जैसे छुट्टियाँ हो रही हैं, अ, दशहरा की, तो उसमें दो चार दिन के लिए मेरे वीडियोस नहीं आ पाएंगे। तो उसके बाद फिर नेक्स्ट वीक में मंडे या ट्यूसडे से स्टार्ट होंगे। तो थर्सडे तक जो वीडियो आ जाएंगे आ जाएंगे, फिर नेक्स्ट ट्यूसडे या वेडनेसडे से ही स्टार्ट हो पाएंगे। तब तक के लिए आप पुराने वीडियोस देख के रिवाइज़ करिएगा, ठीक है। Thank you.